दोस्तों नमस्कार मैं मौनू पवार स्वागते हैं आपका मेरे यूट्यूब टैनल पर उत्राखन के चुनाओं से जुड़े दिल्चस्प किस्सों की सिरीज में आज एक नया किस्सा जिसके तार जुड़ते हैं मश्रूर अंतराश्टिया निशानेबाज उलम्पियन जस्पाल राणा के ससुर ने राजनिती से ही तौबा कर लिए क्या है वो पूरा किस्सा आए लेक्ते हैं इस व्यूडियो में दोस्तों ये नब्बे के दशक का किस्सा है जब पुरदेश और दुनिया में शूटर जस्पाल राणा की धूम मची हुई थी उन दिनों चेंपियन निशाने बाद जस्पाल राणा देश के हीरो थे वो 1994 में हिरोश्रिमा में हुए इश्याई खेलो में निशाने बाजी में देश के लिए गोर्ड मेडिल ला चुके थे तब उनकी बड़ी चर्चा हुई थी इस काम्याबी के लिए तब सरकार ने 1994 में उन्हें खेलों के लिए दिये जाने वाला सबसे बड़ा सम्मान अर्जिन एवोर्ड दिया था तब जस्पाल राणा मेज 18 साल के थे दो साल बाद यानि 1996 में उन्हें भारत सरकार ने पदमशीर से नवाजा था तो उन दिनों पहाड में भी जस्पाल राणा के बहुत चर्चे थे हलांकि उनकी करमभू में दिल्ली थी लेकिन पहाड के लड़के ने दुनिया में डंका बजाया था इसलिए पहाड के लोग भी गर्व से फूले नहीं समा रहे थे दोस्तों मुझे ठीक से याद नहीं आ रहा है कि तब शाय जस्पाल राणा की सगाई हुई थी या शादी हुई थी दिली में उतराखनी मूल के एक बिजनिसमेन हुआ करते थे आलम सिंग बिस्ट जिनकी की उन दिनों पैरामेक्स, इलेक्ट्रोनेक्स, प्रावेट लिम्टेड नाम से कमपनी थी उन्हीं की बेटी है रिना बिस्ट, वो भी नेशनल लेवल की निशाने बाद रही हैं और उन्हीं से जस्पाल राणा की शादी हुई थी तो दामाद जस्पाल राना चुंकि उन दिनों बहुत बड़े सेलिबिटी हो चुके थे उन्हें पुरी दुनिया जान रही थी उन्ही दिनों की बात है जब जस्पाल राना के ससुर जी यानि आलम सिंग बिष्ट पर उतराखन में आकर विधान सभा चुनाव लड़ने की धुन सवार हुई उन्हें शायद ये उमेती की दामाद जस्पाल राना की पॉपुलरिटी से उन्हें चुनाव में आसानी होगी और पहले ही चुनाव में विधान सभा में एंट्री करने का मौका मिलेगा तो उतराखनी मूल के दिल्ली के बिजनस्मेन आलम सिंग बिस्ट चुनाव लड़ने पहुँच गए पौड़ी गड़वाल जिले में वो मूल रूप से पौड़ी गड़वाल जिले के मरोड़वा गाउं के ही निवासी थी जो की पाबो ब्लॉक में पढ़ता है तब आज का उतराखन उतरप्रदेश का ही हिस्सा था सबसे दिल्चस बात ये है कि बड़े बिजनस्मेन होने के बावजूद चुनाव लड़ने के लिए उन्होंने किसी राश्ट्रिय पार्टी का दरवाजा नहीं खटकटाया वो उतराखन क्रांति दल से चुड़े और UKD के टिकट पर उन्होंने करणप्रयाग विधानसवा सीट से परचा भढ़ दिया उन्दों करणप्रयाग सीट का नामांकन वगेर है पावडी से ही होता था क्योंकि इस विधानसवाक शेत्र का ज्यादाता हिस्सा पौडी जिले में पड़ता था शूटर जस्पाल रणा के ससूर आलम सिंग लिस्ट ऐसे सीट पर कूथ पड़े थे जो कि पहले ही दिकजों का अखाड़ा बने ही थी वहां से ततकालिज विधायक रमेश पोखरियाल निशंक यूपी के पूरु मंत्री डॉक्टर शिवारण नौटियाल भरत सिंग चौदी जैसे जाने माने चेहरे चुनाव लड़ रहे थे लेकिन जस्पाल राणा के ससुर जी को नजाने क्या सूजी कि वो भी तार ठोंकने उसी करणप्रयाग सीट पर पहुँच गये लेकिन उस चुनावी अनुभव ने बाद में उनकी आखें खोल दी अपने ससुर का चुनाव परचार करने खुद उनके दामाद अंतराष्टिय निशानेबाज उलम्पियन जस्पाल राणा स्तार परचारक बन कर दिल्ली से आए उन दिनों करणप्रयाग विधानसवा सीट का भूगोल बड़ा कठिन था जस्पाल राणा को अपने ससुर की चुनावी कैंपेंडिंग के लिए पहाड के दूर दराज इलाके में जाना पड़ा वो ऐसे पिछले इलाके थे जहां शायद उससे पहले जस्पाल राणा कभी गए हो जस्पाल राणा ने 1996 के उस चुनाओं में अपने ससुर की खातिर पहाडों की खूब खाक चानी इलाके में लोगों से हमें फीड़बैक मिलता था कि जस्पाल राणा के ससुर ने उस चुनाओं में पैसा भी खूब भाया तो आलम सिंग बिस्ट निली से आकर सीड़े चुनाओं में उतर पड़े थे उस इलाके में उनका गाम जरूर था लेकिन उससे पहले हुने अपने अपने इलाके में कोई जमीनी काम नहीं किया था तो उन्हें फिल्ड में बहुत दिक्कतें आएं मुझे याद है कि 1996 के उस चुनाओं के दौरान उन्होंने एक दिन पौड़ी के टूरिस्ट हाउस में एक प्रेस कांफरेंस बुलाई थी उन दिनों में अमरुजाल आखवार के लिए काम कर रहा था मैं भी आलम सिंग बिस प्रेसलियत को समझे बगेर ये लोग सिर्फ जस्पाल राना की पॉपुलरिटी और पैसे किदम पर चुनाओं जीतने का सपना पाले हुए हैं लेकिन दोस्तों जब चुनाओं का रिजल्ट आया तो उन्हें उस सच्चाई का बहु भी एहसास हो चुका था जस्पाल राना की ससुर और UKD के उमिदवार आलम सिंग बिस्त कानप्रियाग विदानसवा सीट से चौथे नंबर पर रहे उन्हें कुल 4922 वोट मिले यानि करीब 5 दर्शाव लव 71 फिसदी वोट थे वो चुनाओं बीजेपी के रमेश पोखरियाल निशंक जीते थे जब ससुर आलम सिंग बिस्त चुनाओं के दौरान हमें एक दिन उखोडे उखोडे से नजर आये थे उनमें जुझलाहट सी दिख रहे थी वो शायद भाप गये थे कि पहाड में चुनाओं लडने की को वो दिल्ली से जितना आसान समझ रहे थे उतना है नहीं बहराल वो चुन साल बाद साल 2016 में उनके बारे में बहुत दुखद ख़बर मिली कि उन्होंने साउट डेली में अपने घर में खुद कुशी कर ली ऐसी खबरे चपी की शायद बिजिस में नुकसान से वो परिशान रहते थे बात में स्वरगी आलम सिंग बिस्त के बेटे और जस्पाल ला लेकिन उन्हें उस चराओ में गिनिती के 516 वोट मिले जस्पाल राना के सेलिबर्टी होने का राजजितिक फाइदा ससुर आलम सिंग बिस्त और साले धिरेन सिंग बिस्त को तो नहीं मिल पाया लेकिन जस्पाल राना के पिता नारायन सिंग राना को ज़रूर मिला जब उ और भाल से यूपी के लिए विधान परिशत के सदस्से बनाए गए थे वो खुश क्रिश्मत रहे कि उत्राखन राजी के गठन के साल 2000 से साल 2002 तक जो काम चलाव सरकार बनी थी उसमें नारायन सिंग राना खेल मंत्री बनाए गए थे पहले अपने ससुर और फिर अपने पिता के लिए कैंपेनिंग करते करती जस्पाल राना को भी राजनीती लुभाने लगी थी और वो एर्शियन गेम्स के बाद साल 2009 में बीजेपी में शामिल हो गए साल 2009 में जस्पाल राणा को आसानी से बीजेपी का लोगसभा का टिकट मिल भी गिया उन्हें बीजेपी ने टिहरी सीट से लोगसभा का चुनाव रड़ाया लेकिन कॉंग्रेस के विजया बागुणा से वो 53,000 वोटों से हार गए विजया बागुणा को 2,63,000 वोट मिले जबकि जस्पाल राणा को मिले थे कुल 2,10,000 वोट इसके बाद जस्पाल राणा की विजेपी के साथ पारी लंबी नहीं चली और तीन साल बाद ही यानि 2012 में जस्पाल राणा कॉंग्रेस में शामिल हो गए थे दोस्तों मुझे उमीद है कि उतराखन के चुनाओं से जुड़े किस्तों की ये मेरी स्रीज आपको पसंद आ रहे होगी अगर आपको ये वीडियो पसंद आ रहे हैं तो दूसरों तक भी ज़रूर पहुँचाएं मुझे आपके फीडबैक का इंतिजार है निचे कॉमेंट बॉक्स में अपने कॉमेंट छोड़ सकते हैं और उन दोस्तों से अपील जिन्होंने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है ये काम फटाफट कीजेगा इससे होगा ये कि आप से मेरा कोई भी नया वीडियो मिस नहीं होगा तो जल्द हाजिर होता हूँ एक नया वीडियो लेकर तक तक के लिए नमस्कार